बाकपत में हर्याना से मजदूरी कर लोट रही लोगों से भरी नाव यमना नधी में पलट गई नाव में सवार करीब 12 लोग डूब गई इसमें अधिकांश महिलाएं बताई जा रही है बताया जा रहा है कि ग्रामीन उन्हें किसी तरह तीन महिलाओं को बहार निकाला लेकिन एक की मोके पर ही मोत हो गई गोता खोर डूबी महिलाओं की तलाश कर रहा है गोता खोरों ने नाव ढूण ली है लेकिन डूबे हुए लोगों का पता अभी तक नहीं चल सका है बागपत को तवाली शेतर के पक्का घाट पर गुरुवार शाम को हर्याना से बागपत आते समें एक नाव हाथ से का शिकार हो गई नाव में सवार एक यूपती के शव को बरामत कर लिया गया है SDM बागपत राम नयन सिंग इसकी पूस्टी की है उन्होंने बताया कि दो और महिलाओं को निकाला गया है जिनको परिजिनों को लेकर चले गए है अभी और जानकारी जुटाई जा रही है गोता खोरो की टीम को लगाया गया है अभी और लोगों के डूबे होने की सूचना है लेकिन कितने लोग डूबे हैं इसकी सही जानकारी नहीं हो पा रही है कि अ ओ से राज मिले हैं कितने बाकी चार पांच जोग अब यह जोड़ी नाव थी नाव तो छोटी से नाव है अब बड़े पाने के लिए बेल आइकन को फ्लिक कर हमारी चैनल को लाइब शेर और सब्सक्राइब करें हैंने बाद